नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। गर्मी के अंदर हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए? आपको पता है कि इस गर्मी की शुरुआत में टेम्परेचर 40 से 45 चला गया है। ऐसे हमें अपने पक्षियों की खाने के अंदर, पीने के पानी के अंदर ऐसी क्या चीज़ें देनी चाहिए ताकि हमारे बर्ड्स स्वस्थ रहें। देखिए, बर्ड्स का जो एक तो हाउसिंग कंडीशन है, आपको कोशिश ऐसा करना चाहिए कि जहाँ पे आपने बर्ड्स रखे वहाँ पे वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए। यदि वेंटिलेशन प्रॉपर होगा तो उसमें क्या है, एयर का एक्सचेंज होता रहेगा। यानी कई बार क्या होता है कि जब इंटरनल हाउस का टेम्परेचर जब बढ़ जाता है तो ऑटोमेटिक क्या होता है, पक्षी के शरीर में गर्मी अपने आप से ही बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसे में क्या है, हीट स्ट्रोक की वजह से जो है बर्ड्स मरने शुरू हो जाते हैं। इसलिए जो यदि एग्जॉस्ट फैन की व्यवस्था आपने की है या कूलर वगैरह लगा रखा है ताकि आपका जो रूम का टेम्परेचर डाउन रहे तो आपके बर्ड्स स्वस्थ रहेंगे। दूसरा जो है खाने के अंदर, आपको पता है कि गर्मी के अंदर थोड़ा सा बर्ड्स को सीड्स कम दीजिए, क्योंकि जितने भी जो दाने होते हैं आपको पता है इनके अंदर फैट परसेंटेज ज़्यादा होती है। दाना खाने से जो है और ज़्यादा गर्मी पक्षी के शरीर में आती है। दाने की बजाय यदि हम पक्षी को पानी की मात्रा ज़्यादा देंगे और पानी के अंदर भी यदि हम कुछ ऐसी चीज़ें ऐड करके देंगे जिससे कि आपका बर्ड्स गर्मी की उस मार को झेल सके। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हम बर्ड्स के पीने के पानी में ऐसी क्या चीज़ें दे सकते हैं ताकि वो लू के प्रकोप से बचा रहे। देखिए, बर्ड्स को कोशिश कीजिए कि दिन में 3 से 4 बार पानी कम से कम आप चेंज कीजिए कीजिए। उसमें प्लेन पानी ही आप देंगे भले ही, वो बर्ड्स के लिए अच्छा होगा, क्योंकि बर्ड्स क्या है गर्मी में दाने का इंटेक कम करते हैं, पानी ज़्यादा पीते हैं। और पानी क्या है, जितनी बार चेंज करोगे उतनी ज़्यादा पिएंगे, क्योंकि सुबह से शाम तक रखा हुआ जो पानी होता है अपने आप में जो है गर्म हो जाता है। बर्ड्स उसको कभी भी प्रेफर नहीं करते हैं। और जितना फ्रेश पानी आप अपने कबूतरों को देंगे तो उतना ही बर्ड्स का पानी का इंटेक ज़्यादा बढ़ेगा। अब इस पानी के द्वारा और अपने बर्ड्स के अंदर कैसे आप हेल्दी रख सकते हो, क्या आप ऐसी चीज़ें ऐड करोगे जिससे कि आपका बर्ड स्वस्थ भी रहे और गर्मी में लू के प्रकोप से बचा रहे। देखिए, आपको पता है कि बर्ड्स को ठंडक चाहिए होती है गर्मी के अंदर, तो आपको पता है जो सौंफ होती है, यदि आप रात भर सौंफ को पानी में भिगो करके रखते हैं और सुबह उठते ही आप अपने बर्ड्स को वो पानी छान करके यदि आप अपने बर्ड्स को, कबूतरों को दे देते हैं, और जो बची हुई सौंफ है, वो जो गीली सौंफ है रात भर, वो अपने कबूतरों को खाने को दे दीजिए और उसका पानी अपने बर्ड्स को पीने को दे दीजिए। ये जो सौंफ है आपके बर्ड्स को अंदर से ठंडा करेगी, कूल करेगी और आपके बर्ड्स जो लू लगने वाली होती है उससे लू के प्रकोप से बचाएगी, या आप ये कह सकते हो कि उनका बॉडी का जो टेम्परेचर है काफ़ी डाउन रखेगी। इससे आपका बर्ड्स जो है गर्मी के प्रकोप से बचा रहेगा। दूसरी चीज़ जो हम ऐड कर सकते हैं बर्ड्स के पीने के पानी में वो है मिश्री। आपको पता है मिश्री का जो तासीर होता है वो भी ठंडा होता है। आप मिश्री को पीने के पानी में भी डाल करके मिक्स करके भी आप अपने बर्ड्स को दोपहर के टाइम में आप दे सकते हैं। ये जो ठंडा पानी होता है ये बर्ड्स को अंदर नहीं, अंदर से जो है उसके इंटरनल टेम्परेचर को काफ़ी डाउन करने की कोशिश करता है और आपके बर्ड्स को लू से बचाता है।
यदि हम बर्ड्स को पीने के पानी में विटामिन सी ऐड करके देते हैं तो बर्ड, आप ये मान के चलिए कि विटामिन सी जो होता है बर्ड्स को इस गर्मी में लू से बचाने में काफ़ी मदद करता है। हम इवन ह्यूमंस भी जो है, आपने देखा होगा हम अक्सर जो है दिन में नींबू का पानी अक्सर पीते हैं, क्योंकि आपको पता है कि नींबू के अंदर जो क्वालिटीज़ होती है वो हमें लू के प्रकोप से बचाता है। यदि यही हम नींबू को निचोड़ करके बर्ड्स के पीने के पानी में देते हैं और वो बर्ड्स उस पानी का इंटेक करता है, तो आप मान के चलिए यदि उस पानी को हम रेगुलर दिन में दोपहर के टाइम में यदि हम रेगुलर अपने अपने बर्ड्स को दे सकते हैं तो बर्ड्स में विटामिन सी जाएगा। विटामिन सी के साथ साथ ऑटोमेटिक उनकी बॉडी की इम्यूनिटी बूस्टअप होगी और आपका बर्ड जो है लू के प्रकोप से बचा रहेगा। सहजल का पेड़ आपने देखा होगा, आप सहजल जो होता है ड्रम स्टिक्स जो होती हैं, रात भर आप उसको पीने के पानी में छोड़ दीजिए और सुबह जो है उस पानी को यदि आप छान करके अपने बर्ड्स को देते हैं, ये जो सहजल का पेड़ जो ड्रम स्टिक्स होती है रात भर जब आपके बर्ड्स पानी में भीगे रहेंगी और सुबह आप अपने कबूतरों को देते हो खाने के, पीने के पानी में देते हो, तो आप ये मान के चलिए ये नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर है, बर्ड्स की इम्यूनिटी को अंदर से स्ट्रॉन्ग करेगा। यदि कोई बीमारी आनी होती है बर्ड्स में उससे बचाएगा, बीमारियों के प्रकोप से बचाएगा। दूसरा जो सबसे ज़्यादा इसका जो बेनिफिट्स ये देखा गया है, इसके पानी पीने से आपके पूरे कबूतर जो हैं पूरी गर्मी में कभी भी बीमार नहीं होंगे। और अक्सर जो कबूतर बीमार होते हैं वो गर्मियों में ही होते हैं, क्योंकि इस टाइम क्या होता है, एनवायरमेंटल टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है, बर्ड्स अपने आप से गर्मी से इतना परेशान हो जाता है। यदि हमने कोई ऐसी व्यवस्था नहीं की कि हम उसके टेम्परेचर को, एक तो इंटरनल टेम्परेचर तो हमने क्या है उसके रूम्स के अंदर एग्जॉस्ट और एयर कूलर वगैरह की व्यवस्था करके हम उसका टेम्परेचर डाउन करना। दूसरा, पीने के पानी में हम उसको ऐसी चीज़ें दे रहे हैं ताकि उसका अंदर से जो वातावरण है टेम्परेचर ऑटोमेटिक कूल रहे। तो जो ड्रम स्टिक्स का जो पानी होता है ये बर्ड्स की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ आपके बर्ड्स के अंदर से भी ठंडा रखता है और आपके बर्ड्स को लू से बचा करके रखता है। लू का प्रकोप इन दिनों में बर्ड्स में ज़्यादा होता है और स्पेशली आप ये मान के चलिए जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक होती है। तो ऐसे में यदि वो आपका ये पानी पियेंगे तो आप ये मान के चलिए कि आपके बर्ड्स बिल्कुल हेल्दी बने रहेंगे। तो इस प्रकार आप पीने के पानी में, आप अपने पक्षियों के पीने के पानी में ये सब चीज़ें ऐड करके आप अपने बर्ड्स को गर्मियों में हेल्दी रख सकते हैं और उनको आप ये कह सकते हो कि इम्यूनिटी बूस्टअप करने के साथ साथ उनको बीमारी से बचा सकते हैं। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि कैसे आप अपने कबूतरों को पीने के पानी में बदलाव करके कैसे आप उनको गर्मियों में लू के प्रकोप से बचा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।